आज हम बात करने वाले हैं कि आप Facebook पर ID कैसे बना सकते हैं यानि कि Facebook पर account कैसे create कर सकते हैं तो आईए आज की इस वीडियो में जानते हैं इसके लिए Google Play Store से Facebook application को install करने के बाद आपको यहाँ पर Facebook app को open करना होगा जैसे ही Facebook application को open करेंगे यहाँ पर एक option आएगा login करने का बट यहाँ पर हमें एक new account create करना होगा तो नीचे एक option आप देख सकते हैं create new Facebook account इस option पर click करिए click करने के बाद एक option आएगा नीचे next next option पर click करिए next पर click करने के बाद option आएगा what's your name यहाँ पर अपना name enter करिए यहाँ पर आपको first name enter करना है सबसे पहले तो यहाँ पर हम first name enter करते हैं उसके बाद option आएगा last name last name पर click करके अपना last name enter करिए last name enter करने के बाद next का option आएगा next पर click करिए अब यहाँ पर अपनी date of birth आपको select करनी होगी तो जैसे कि यहाँ पर आप month select करिए उसके बाद यहाँ पर आपको select करनी है date और यहाँ पर उसके बाद last option है year यहाँ पर अब year आप select कर सकते हैं इस type से आप नीचे स्क्रोल करके और उपर स्क्रोल करके select कर सकते हैं अब उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी age यहाँ पर show हो जाएगी तो यहाँ पर उसके बाद next option पर click करिए अब यहाँ पर gender आपको select करना होगा तो यहाँ पर हम इसे select करके next option पर click करेंगे तो यहाँ पर अब अपना phone number आप enter कर सकते हैं अगर आप अपना phone number enter नहीं करना चाहते हैं आप अपनी email id से account create करना चाहते हैं तो आपको नीचे मिलेगा sign up with email address इस पर आप click करिए उसके बाद आपके phone में जो email account यहाँ पर login होंगे वो यहाँ पर आ जाएंगे और id से create करेंगे कोई और email address से जो की आपके phone में login नहीं है तो use a different email पर click करिए उसके बाद अपना email address यहाँ पर आप add कर सकते हैं तो यहाँ पर हम enter कर देते हैं email address enter करने के बाद आपको मिलेगा next का option next option पर click करिए अब उसके बाद एक option आएगा choose a password यहाँ पर आपको एक password create करना होगा at least six characters का तो यहाँ पर अपना एक strong सा password आप create कर लीजिए यहाँ पर हमने password create कर लिया है अपने facebook id का अब आपको एक option मिलेगा next का तो next option पर click करिए अब यहाँ पर उसके बाद ऐसा interface आएगा यहाँ पर अपने facebook पर contact को sync करना चाहते है तो sign up वाले option पर click करिए नहीं तो sign up without uploading by contact पर click करिए और यहाँ पर creating your account यानि कि आपका account create किया जा रहा है थोड़ा सा wait करिए अब उसके बाद यहाँ पर अगर आपको profile picture को add करना है तो इस पर click करके कर सकते हैं नहीं तो उपर skip option पर click करिए यह सब आप बाद में भी कर सकते हैं upload contact करना चाहते हैं तो इस पर click करिए नहीं तो skip button पर click करिए उपर right side में यहाँ पर हम skip करते हैं उसके बाद अपनी यहाँ पर आप interest की जो भी चीज़े हैं आपर select कर सकते हैं उस type का आपको content दिखाया जाएगा facebook पर इसे भी हम skip करते हैं उसके बाद आप देख सकते हैं नीचे ok बटन पर click करिए और आपका facebook account create हो चुका है यहाँ पर और अब यहाँ पर आप इसे use कर सकते हैं अपने facebook पर आप friend add कर सकते हैं तो इस तरह से आप facebook account create कर सकते हैं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like करें और हमारे चैनल को subscribe जरूर करें